आप लोग भूमिद दोस्ट आप सब बहुत अच्छे सोगे स्वागत है आपका बहुत ही इंपोर्टन वीडियो में और इस वीडियो में हम दोस्तों इसकस करने जा रहे हैं एक बहुत ही आसान सा और बहुत ही महत्पूर सा हिंदी की पार्थ योजना यानि की लेसन प्लान डिसकस करेंगे और आज का हमारा प्रकर रहेगा टॉपिक रहेगा संगया असान से सब्दों में इसको डिसकस करेंगे ताकि आपके फाइल बनाने में आसानी हो जाए आपको पार्थ योजना लेसन प्लान फाइल जल्दी से कंप्लीट करा दिया जाए तो आप इसके आप मिलकर साथ में पढ़ते हैं और देखते हैं आज एक हिंदी का बेहतरीन सा पार्थ योजना हमारा आज का प्रकरण है संगया ठीक है तो आपने इस तरीके से अच्छा एक और चीज़ अगर आप हिंदी का या फिर किसी भी भी से का परिक्षा में कैसे लिखेंगे आप आपको यहां से अंदाजा हो जाएगा क्योंकि बेपर जो परिक्षा की कॉपी होती है वो इसी प्रकार से होती है और परिक्षा में आपको इसी प्रकार से बच्चो लिखना है तो चलिए आज का हमारा प्रकरण क्या है बच्चो संगय है ठीक है बच्चो आपने इस तरीक अगर आप बालिका है तो छात्रा ध्यापिका की नाम और विद्याले का नाम अगर आप परिक्षा में लिखे रहे तो आप यहाँ पर डॉट कर दीजी का नाम लिखना बहुत सही नहीं है लिख देते हैं तो कोई हर्च की बात नहीं है अब आएए सबसे पहले हम सुरुआत क नियम का ज्यान करके उनमें भासा विक्सित करने की चमता विक्सित करना यह उद्य से है व्याकरण का चात्रों में हिंदी भासा को सुद तरीके से बोलना लिखना पढ़ने की चमते के विक्सित कराना चात्रों को हिंदी भासा के ध्वनी तत्वों का ज्यान कराकर सुद उ हिंदी वर्गों की उत्पत्थिवं सब्दों की विविद रूपों से परचित करा ना ये समान नियुदेश है और आप कोई भी व्याकरण का अगर प्रकरण बनाते हैं तो इसको आप समान उदेश में लिख सकते हैं समान निदेश लगबग समान होता है दूसरा आपका पॉइंट आता है बच्चो विस्स टूदेश में जो प्रकरण आप पढ़ा रहे हैं उस प्रकरण से बच्चे को क्या फाइदा होगा तो पहला बोधात्मक मतलब बोध उसको सारी पहला तो बो जानने का बोध कराना दूसरा बोधातक मतलब छात्रों में संग्या की समझ नहीं से बोध का मतलब समझ जीक है बोध बुद्धी से संबन दीत है शात्र संग्या के प्रकारों का वर्ग कर सकेंगे यह बोधात्मक उद्देश है तीसरा दोस्तों परियोगात्म जीवन में कैस अपनाएंगे उस प्रक्रण को तो पहला चात्रों को सही उपयोग और सही चैन करना हमारा पहला उदेश है चात्र संग्या के उधारों को परियोग कर सकेंगे यह हमारा वोगया परियोग आत्मा कुद्देश यहां तक कुछ नहीं है यहां तक बिल्कुल 7-7 बात थी जो कि आप स्वेम से अपने सब्सक्राइब कर सकते हैं उसके बाद हमारा टॉपिक आता है बच्छो सहायक समागरी कच्छा उपियों की सहायक समागरी जो भी होते हैं क्लास्ट्रूम में उसके साथ संग्या के प्रकारों के चार्ट ठीए संग्या के प्रकारों को दसाता हुआ चार जैनकारी रखते है। व्याकरण की चली, अभी यहां से हमारा में शुरू होता है, चो की परास्तावोना प्रश्न बहुतeld लेसें सब्वान की सीजिटाना क्यी प्रास्तायों का WAS किक? एक सिक्षक ने कहा कि सिक्षक हमें किस से पराप्त होता है मतलब हम कहां से सिक्षक पराप्त कर सकते हैं तो बच्चों ने चात्र किरिया में जवाब दिया कि हम सिक्षक से पराप्त करते हैं पुस्तकों से पराप्त करते हैं अच्छी बात है दूसरा आपने प्रशन का कि सिच्छक हमें कहां मिलते हैं सिच्छक हमें स्कूलों कॉलेजों में मिलते हैं आच्छा स्कूलों में हम किन किन चीजों से लिखते हैं स्कूलों में हम पैन पैंसिल आदी से लिखते हैं अब सिच्छक कह रहा है कि सिच्छक एक व्यक्ति है, इसकूल एक अस्थान है, पेन एक वस्तु है, तो हम इन आधिक को बोध कराने वाली एक सब्द को बताईए, इस एक सब्द को क्या कहते है, तो बच्चे तो समस्यात्मक हो गई, मौन हो गए, तो मौन यानि कि समस्यात्म में teaching करना है तो इसी तरीके से करिएगा जैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ चली अगला point है हमने आप प्रस्तूती करण डाल दिया प्रस्तूती करण में छात्रा ध्यापक के द्वारा संग्या था उनके प्रकार को चार्ट के माध्यम से प्रस्तरशित करेंगे ठीक है बच्चो चली हमने इस तरह का से चार्ट बना लिया जहां पर पहला सिख्षड बिंदू जो टॉपिक हमें पढ़ाना है छात्रा ध्यापक या अगर आप ध्यापिका है तो छात्रा जापिका किरिया छात्र किरिया विधी और स्याम पण कार यह हमारी चीज bicycle है ठीक है चली तो पहला हम क्या पढ़ाएंगे बच्चो इस अंग्या अर्थ के बारे में हमने बच्चों को बताया कि संग्या दो अब दो से मिलकर पना है सम प्लस ग्यान और सम मतलब भली प्रकार और ग्या मतलब ग्यान कराने वाला अर्थात पुर्ण रूप से ग्यान कराने वाले सब्द को संग्या कहते है चातर क्या करेंगे ध्यान पुर्वक सुनेंगे आपने व्याख्यान विदी का परयोग यहां प कि किसी भी वेक्ति वस्तु अस्थान का ग्यान कराने वाले सब्द को संग्या कहते हैं या फिर किसी वेक्ति वस्तु अस्थान के भाव को संग्या कहते हैं आप अच्छा परिवासा रिखेगा कि किसी वेक्ति वस्तु अस्थान के ग्यान कराने के लिए क्या कहते हैं संग्या यहां भी आपने बेशक आपने व्याख्यान विदी का lecture method का यहां पर परियोग किया ठीक है बच्चों चरी next देख लेते हैं आप क्या करेंगे next संग्या की प्रकार के बारे मैं बच्चों को बताएंगे कि संग्या पांच प्रकार के होते हैं वेक्ति वाचक संग्या जाति वाचक संग्या दिव वाचक संग्या समु वाचक संग्या भावाचक संग्या ठीक है यहां पे आप एक और चीज़ एड़ कर सकते हैं कि यहां पे प्रश्न यहां पे पूछ सकते हैं बच्चों को बधात्मक प्रश्न कि संग्या किसे कहते हैं तो बच्चे जवाब देंगे यहाँ पे चाहे तो आप एक पॉइंट एड़ कर सकते हैं मगर परिच्छा में समय की किम्मत होती है तो आप ना भी एड़ करें तो कोई समझ जा नहीं है चलिए संग्या के प्रकार में हमने बता दिया बच्चों को पांच प्रकार के होते हैं पहला आप वन बाइवन उसको अक्स्प्लेंड कर देंगे कि व्यक्ति वाचक संग्या किसे कहते हैं तो सब्द किसी व्यक्ति विशेशा स्थान वस्तु का बोद करा है उसे व्यक्ति के वाचक संग्या कहते हैं आपने इस तरीके से blackboard पे लिख दिया जाति वाचक संग्या की परिवासा डाल देंगे जो संग्या एक ही प्रकार के वस्तों की पुरी जाती का बोध कराता हो जाती वाचक संग्या कहराती है जैसे नदी नदी कही नदिया होती है परवत कही परवते होते है लड़का लड़का मतलब लड़कों की बात की एक जाती की बात की जा रही है चात्र ध्यान पुरोग सुगेंगे व्याख्यान विदी और जो उधारण है उसको आप ब्लैक बोड पर लिख देंगे ठीक है बच्चो इस त भबया ली पदर्थ वाच्चे पदर्थ के कबोध होता है इसे रभबय वाचक संग्या कहते है जैसे सोना चाथी घेल तेर आदी चात्र ध्यान को सुनेंगे है व्याख्यान विदी का पर योग ही है और आपने उधारण में जो भी आपने शाप्त दिया आपने उधारण पर मेंचिन कर दीजिए, ठीक है, समुह वाचक संगया, जो संगया किसी एक व्यक्ति का वाचक ना होकर किसी समुह का वाचक हो, उसे समुह वाचक कहते हैं, जैसे आर्मी, आर्मी मतलब इंडियन आर्मी, आप आयम, we are all proud, our army, तो परिवार में कई सदस्य होते हैं, संग, ठन, समुह, तो ये सारी चीज़े क्या है, समुह वाचक संगया, छातर ध्यान पूरग सुनेंगे, व्याख्या और आपने एक्सेम्पल को लिख दिया, भावाचक संगया मतलब जब किसी सब के भाव, गुर्दसा आदी का ग्यान होता हो, उसे भावाचक संगया कहते हैं, जैसे संगया बताईए, तो तीनों क्या है, कि लखनव, उत्तर प्रदेश की राजधानी है, में संगया बताईए, यहाँ पर लखनव भी है, और उत्तर प्रदेश दोनों बात की जारी है, किसी जगह राजी के नाम लिया जा रहा है, संगया कितने प्रकार कहते हैं, बच्चे ब नहीं उतारा और पुनरवर्ति एवा मुल्याइनकन कारे में आप बच्यों को क्या करेंगे चातरां थ्यांपक, अन्य उतारों की मदद से चात्रों से प्रश्ण पूच कर मुल्याइ loyal करेंगे की पढ़ाया हुआ, प्रकर्व चात्रों को बली बाती समझ में आया की नहीं आया ग्रिय कारे दे देंगे कि सभी चात्र संग्या की परिवासा तता उनके प्रकारों के बारे में उल्हारार सहित लिख के लाएंगे दोस्तों इतनी आसान और इतनी सहल और इतनी सहज तरीके से यह पाठी योजना बनाया गया है अगर आपने अब तक वीडियो देख लिया दुबारा आपको पाठी योजना देखने के जोरत नहीं पड़ेगी आप स्वेम से ही इस सारी चीज़ों को लिख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से पाठी योजना बनाया गया है और मैं आसा करता हूँ मेरे तरफ से पर्यास था कि मैं भी बहुत आसानी से आपको समझाने की कुशिश करूँ ताकि आप आसानी से समझ के दोस्तों आप अपने पाठी योजना को तयार कर सके ठीक है बच्चो तो इस तरीके से इस वीडियो को हम यहीं समापत करेंगे आखरी आपसे एक निवेतन है कि अगर आप ने इस वीडियो को पसंद आई हो तो कमेंट में अपनी राय जरूर दे दीजिएगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यह हमारा चैनल है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा आगे किस फिसे का आप पार्ठी योजना देखना चाहते हैं आप बता दीजिएगा उस पर जरूर आप पार्ठी योजना आपके लिए बनाने की प्रयास किया जाएगा तो फिला इस वीडियो में इतना ही दोस्तों बहुत बश्चुक्रिया यह पार्ठी योजना आपको कैसी लगी कमेंट में हमें जरूर बताएग जय ही जय भारा साथियो मिलेगे अगले पार्ठी योजना में जो आपका कमेंट रहेगा उस पार्ठी योजना में तो जय ही यवारा साथू